जय श्रीमन नारायण। आपके अपने YouTube channel Acharya pt ajay sharma में बहुत बहुत स्वागत है। आइए, कल आपने सुनी विष्णु पुराण के द्वितीय अंश में दूसरे अध्याय की कथा। आज आप सुनेंगे विष्णु पुराण के दूसरे अंश में तीसरे अध्याय की कथा। अगर आपने अभी तक पिछले अध्यायों की कथा श्रवण नहीं की है तो कृपा करके अवश्य श्रवण करें। हमारे चैनल पर विष्णु पुराण के नाम से प्लेलिस्ट तैयार हो चुकी है, वहां पर आपको पिछले सभी अध्यायों की कथा सुनने के लिए मिल जाएगी। ये महीना चातुर्मास का दूसरा महीना है। चातुर्मास में भगवान विष्णु की कथा सुनने से सभी प्रकार के विघ्न बाधा दूर होती हैं और विष्णु पुराण की कथा श्रवण करने से वैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। आज के तीसरे अध्याय में भारत आदि नौ खंडों का विभाग इत्यादि कथाओं का वर्णन किया गया है। तो आइए कथा प्रारंभ करते हैं। बोलिए वृंदावन बिहारी लाल की जय, लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। श्री पाराशर जी बोले, हे मैत्रेय, जो समुद्र के उत्तर तथा हिमालय के दक्षिण में स्थित है वह देश भारतवर्ष कहलाता है। उसमें भरत की संतान बसी हुई है। हे महामुने, इसका विस्तार नौ हजार योजन है। यह स्वर्ग और अपवर्ग प्राप्त करने वालों की कर्मभूमि है। इसमें महेंद्र, मलय, सह्य, शुक्तिमान, ऋक्ष, विंध्य और पारियात्र ये सात कुल पर्वत हैं। हे मुने, इसी देश में मनुष्य शुभ कर्मों द्वारा स्वर्ग अथवा मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं और यहीं से पाप कर्मों में प्रवृत्त होने पर वे नरक अथवा तिर्यक योनि में पड़ते हैं। यहीं से कर्मानुसार स्वर्ग, मोक्ष, अंतरिक्ष अथवा पाताल आदि लोकों को प्राप्त किया जा सकता है। पृथ्वी में यहाँ के सिवा और कहीं भी मनुष्य के लिए कर्म की विधि नहीं है। इस भारतवर्ष के नौ भाग हैं, उनके नाम इस प्रकार हैं: इंद्रदीप, कसेरु, ताम्रपर्ण, गतस्तिमान, नागदीप, सौम्य, गंधर्व और वारुण तथा ये समुद्र से घिरा हुआ द्वीप इसमें नौवां है। यह द्वीप उत्तर से दक्षिण तक सहस्त्र योजन है। इसके पूर्वीय भागों में किरात लोग और पश्चिमियों में यवन बसे हुए हैं तथा यज्ञ, युद्ध और व्यापार आदि अपने अपने कर्मों की व्यवस्था के अनुसार आचरण करते हुए ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्रगण वर्णा विभागानुसार मध्य में रहते हैं। हे मुने, इसके शत्रुजु और चंद्रभागा आदि नदियाँ हिमालय की तलहटी से, वेद और स्मृति आदि पारियात्र पर्वत से, नर्मदा और सुरसा आदि विंध्याचल से तथा तापी, तयोष्णी और निर्विंध्या आदि ऋक्षगिरी से निकली हैं। गोदावरी, भीमरथी और कृष्णवेरी आदि महापापहारिणी नदियाँ सहस्त्र पर्वत से उत्पन्न हुई कही जाती हैं। कृतमाला और ताम्रपर्णी आदि मलयाचल से, त्रिमासा और आरकुल्या आदि महेंद्रगिरी से तथा ऋषिकुल्या और कुमारी आदि नदियाँ शुक्तिमान पर्वत से निकलती हैं। इनकी और भी हजारों लाखों नदियाँ हैं और उपनदियाँ हैं। इन नदियों के तट पर कुरु, पांचाल और मध्य देश आदि के रहने वाले पूर्व देश और कामरूप के निवासी पुंड्रु, अलिंग, मगध और दक्षिणात्य लोग, उपरांत देशवाती सौराष्ट्र गण तथा शूर, आभीर और अरबुल गण, आरुष, मालव और पारियात्र निवासी सौवीर, सैंद्रक, ऋण, साल्व और कौशल देशवासी तथा माद्र, आराम, अम्लष्ट और पारसी गण रहते हैं। हे महाभाग, वे लोग सदा आपस में मिलकर रहते हैं और इन्हीं का जलपान करते हैं, जिनकी सन्निधि के कारण वे बड़े हष्ट पुष्ट रहते हैं। हे मुने, इस भारतवर्ष में ही सतयुग, त्रेता, द्वापर और कली नामक चार युग हैं, अन्यत्र कहीं नहीं हैं। इस देश में परलोक के लिए मुनिजन तपस्या करते हैं, याज्ञिक लोग यज्ञानुष्ठान करते हैं और दानी जन आदरपूर्वक दान देते हैं। जम्बूद्वीप में यज्ञ में यज्ञ पुरुष भगवान विष्णु का सदा यज्ञों द्वारा यजन किया जाता है। इसके अतिरिक्त अन्य द्वीपों में उनकी और और प्रकार से उपासना होती है। हे महामुनि, इस जम्बूद्वीप में भी भारतवर्ष सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि यह कर्म भूमि है। इसके अतिरिक्त अनन्याय देश भोग भूमियाँ हैं। हे सत्तमा, जीव को सहस्त्रों जन्मों के अनंतर महान पुण्यों का उदय होने पर ही इस देश में मनुष्य जन्म प्राप्त होता है। देवगण भी निरंतर यही गान करते हैं कि जिन्होंने स्वर्ग और अपवर्ग के मार्गभूत भारतवर्ष में जन्म लिया है, वे पुरुष हम देवताओं की अपेक्षा भी अधिक धन्य बड़भागी हैं। जो लोग इस कर्म भूमि में जन्म लेकर अपने फला अंश से रहित कर्मों को परमात्मा स्वरूप श्री विष्णु भगवान को अर्पण करने से निर्मल पाप पुण्य से रहित होकर उन अनंत में ही लीन हो जाते हैं, वे धन्य हैं। पता नहीं अपने स्वर्ग प्रद कर्मों का क्षय होने पर हम कहाँ जन्म ग्रहण करेंगे। धन्य तो वे ही मनुष्य हैं जो भारत भूमि में उत्पन्न होकर इंद्रियों की शक्ति से हीन नहीं हुए हैं। हे मैत्रेय, इस प्रकार लाख योजन के विस्तार वाले नववर्ष विशिष्ट इस जम्मू द्वीप का मैंने तुमसे संक्षिप्त से वर्णन किया। हे मैत्रेय, इस जम्मू द्वीप को बाहर चारों ओर से लाख योजन के विस्तार वाले वलयाकार खारे पानी के समुद्र ने घेरा हुआ है। बोलिए विष्णु भगवान की जय, सर्वदेवी देवतान की जय। प्रिय मित्रों, आपने अभी विष्णु पुराण के दूसरे अंश में तीसरे अध्याय की कथा श्रवण की। प्रिय मित्रों, Vishnu Puran Ki katha को जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा और मन लगा करके सुनता है वह अश्वमेध यज्ञ के बराबर पुण्य फल प्राप्त करता है, क्योंकि यह महीना चातुर्मास का महीना चल रहा है। यह चातुर्मास का दूसरा महीना है। चातुर्मास चार महीने का होता है। इन चार महीनों में जो भी भक्त भगवान विष्णु की नित्य पूजा पाठ करता है वह मरने के बाद मोक्ष को प्राप्त करता है और वैकुंठ लोक को चला जाता है। प्रिय मित्रों, मैं आशा करता हूँ यह कथा आपको बहुत ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो कृपा करके इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी मित्रों के पास शेयर करें, जिससे कि उनको भी यह जानकारी प्राप्त हो सके। और कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय अवश्य लिखें। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बगल में लगी बेल आइकन घंटी को भी दबा दें, जिससे कि हमारे द्वारा जो भी जानकारी दी जाए वो आपको प्राप्त हो सके। बोलिए विष्णु भगवान की जय।